अब 6 लाख फॉलोअर्स के साथ दिनों दिन बढ़ता दर्शकों का ग्राफ। एमपी की बात, एमपी न्यूज़ के साथ।
हर सप्ताह होने वाली शिवराज कैबिनेट की बैठक संपन्न हुई, जहां कैबिनेट ने कई मुद्दों पर मंथन करते हुए कई अहम प्रस्ताव मंजूर किए हैं। देखिए रिपोर्ट। जंगल में काम करने वाली वन समितियों में जन सहभागिता को बढ़ावा देने के लिए शिवराज सरकार की कैबिनेट बैठक में लाभांश की 20 प्रतिशत राशि वन समितियों को देने का फैसला किया गया। पिछले दिनों विश्व जनजातीय दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के समक्ष CM शिवराज सिंह चौहान ने यह ऐलान किया और इस पर कैबिनेट की मुहर लगी है।
जन सहभागिता जो वनों के अंदर हमारी वन समितियों की होती है, प्रधानमंत्री जी के समक्ष जो हमारे जनजाति भाइयों के लिए घोषणाएं की गई थी, उसमें मेन घोषणा थी जो लाभांश की राशि थी। विभाग का प्रस्ताव तो दस प्रतिशत का था, लेकिन मुख्यमंत्री जी द्वारा इसे बढ़ाकर बीस परसेंट, मतलब सारा का सारा भाग जिसका हक है उसे सौंपने में कैसी आनाकानी, ये भाव लेके हमारे जनजाति भाइयों को पूरा का पूरा जो संचित निधि का पैसा था वो वन समितियों को देने का कहा है। वन समितियों का गठन भी अब ग्राम सभा करेगी, विभाग का हस्तक्षेप नहीं होगा। उनको बनाने और हटाने दोनों का अधिकार अब ग्राम सभाओं को ही दे दिया है, वही वन समितियों का गठन करेंगी। अभी तक ये आरोप लगता था कि अप्रत्यक्ष रूप से वन विभाग का है, उसमें अब जनजाति विभाग के पूरा का पूरा उन्हीं को अधिकार दे दिया है।
ओंकारेश्वर और छतरपुर के सौर ऊर्जा पार्क को मंत्रिमंडल से स्वीकृति दे दी है। ओंकारेश्वर से 600 और छतरपुर का 950 मेगावाट के सौर ऊर्जा पार्क विकसित होगा।
प्रदेश में नवकरणीय ऊर्जा और नवीन ऊर्जा के लिए ओंकारेश्वर फ्लोटिंग सौर पार्क 600 मेगावाट और छतरपुर में सौर ऊर्जा पार्क 950 मेगावाट, बहुत बड़ा है छतरपुर में, की अनुमति भी आज कैबिनेट के द्वारा नवकरणीय ऊर्जा विभाग को प्रदान की गई है। ये अपने आप में बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है। माननीय प्रधानमंत्री जो आज ग्लासगो में आयोजित कॉप 26 सम्मेलन में जो निर्णय हुआ था, आज मध्य प्रदेश ने पहल करके छतरपुर और ओंकारेश्वर में 950 और 600 मेगावाट की स्वीकृति प्रदान की है।
कुल मिलाकर देखा जाए तो हर बार की तरह इस बार भी कैबिनेट की बैठक में कई अहम निर्णय लिए गए हैं। Bureau report, MP news TV, Bhopal.